बिग बॉस के घर में हुई तीना दत्ता की वापसी और आते ही लगा दी शालीन भनोट की क्लास जिहां दोस्तों बिग बॉस के घर में तीना दत्ता दो बार आ चुकी हैं लेकिन आते ही उन्होंने शालीन भनोट की जम कर क्लास लगा दी है तो चलिए इस वीडियो में बतात इस टीना दत्ता को घर से बेघर किया गया था टीना का ये बहुत शौकिंग इविक्शन रहा जिसके बाद घर का हर सदस्तिय हैरान था टीना दत्ता को शालीन भनौट के एक फैसले ने घर से बाहर का रास्ता दिखा दिया था बिग बॉस के मेकर्स ने शालीन भनौट के साम ने एक option रखा था जिसके तहट वो बजर बजा कर तीना दत्ता या सुंबुल तोकित खान में से किसी एक को बजा सकते थे मगर उनके इस फैसले से बिग बॉस 16 की द्विनर की प्राइज मनी में से 25 लाग रुपे कर जाते अगर वो बजर नहीं बजाते तो दोनों में से किसी एक का इविक्षन कनफरम था अब शालिन भनाट ने समझदारी भरा फैसला उठाते हुए बजर नहीं बजाया जिसका खामियाजा तीना दत्ता को भुगतना पड़ा और वो घर से बेगर हो गई मगर यहां बिग बॉस खेल खेल गए बिग बॉस अब टीना दत्ता के इविक्षन के 24 गंटे के अंदर ही दोबारा घर में लाने की कोशिश की और टीना दत्ता की अब फाइनरी एंट्री हो चुकी है लेकिन आपको बता दें कि टीना दत्ता की कैसे एंट्री हुई तो भई हुआ ये बिग बॉस ने फिर से शालिन भनाट के सामने दो अप्शन रखे या तो वो बज़र बजा के पैसे बचा लेते या फिर टीना दत्ता को दोबारा एंट्री कर सकते थे लेकिन इस बार शालिन भनाट भी गेम खेल गए और उन्होंने बज़र बजा दिया और टीना दत्ता क लेकिन जैसे ही टी न दखता आई तो उन्होंने तो शालीन भनाट की क्यास लगा दी उन्होंने कहा अगर मुझे घर से वापस बुलाना था तो मुझे भेजाई क्यों यह तुम्हारी सारी चाल है मुझे अच्छे से पता है तुम मुझे कभी से नहीं चाते यह सारा गेम जो अब भई जैसे ही टीना दत्ता ने शालिन भनौट की क्रास लगाई है फैंस ये चीज़ देखने के लिए और भी जादा एक्साइटेड हो गए है कि आगे घर में क्या क्या होने वाला है क्योंकि जस तरह से हम बार बार ये देखते आये थे कि टीना दत्ता और शालिन भनौट नजदीक आते हुए नज़र आते थे कभी इन दोनों का लव एंगल दिखाया जाता था तो कभी दोनों लड़ाई करते हुए नज़र आते थे लेकिन अब भई जहां सबके सामने टीना दत्ता ने फाइनली शालिन भनौट की क्रास लगा दी है तो इस ट्रैक को देखने के लिए आप लोग कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही कीवी और बॉलिवुट की तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे फिस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से से भी लाइक कर दें